कि इनके ऊपर चुनाव आयोग को कार्रवाई करनी चाहिए जो इस तरह की झूठी अफवाहें उड़ाए। ये तो राष्ट्र राष्ट्रद्रोह है। Rahul gandhi का है कौवा कान ले गया, यही पोजीशन आपकी है और यही सपा की है। हकीकत ये कि पूरे हिंदुस्तान में BJP जीत रही है, पूरे नॉर्थ में जीत रही है, नॉर्थ ईस्ट में टोटल जीत रही, साउथ में भी उसको कुछ कुछ सांसद मिल रहे हैं। ये स्वयं कांग्रेस के कह रहे हैं और ये सब अधीर रंजन ने कहा था कि Modi का कोई मुकाबला नहीं है। आपको बता रहे, ये कहते रहे कि महात्मा गांधी की हत्या में आरएसएस का हाथ, आरएसएस ने इस पे बाकायदे मुकदमा दायर किया, Rahul gandhi इन लोगों ने माफ़ी मांगी, अभी फिर माफ़ी मांगने की पोजीशन आ गई। जब अरेस्टिंग होने लगती तब माफ़ी मांग लेते। चौकीदार चोर है, उसमें भी Modi कुछ नहीं बोले, Modi ने अपने नाम, अपने नाम के आगे लिख लिया चौकीदार। जिस दिन लास्ट मतदान हुआ उसमें तीन बजे Modi जी ने हटा लिया चौकीदार सर, पता चला बाद में Modi जी जीत गए, सरकार बन गए, उनको कॉन्फिडेंस था। उसमें भी इन्होंने माफ़ी मांगी। अब अविश्वास प्रस्ताव में किसकी बेइज्जती हुई? Rahul gandhi की हुई, वो चले गए।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का HDV News पर। और आपको बता दें कि BJP के एक सांसद है डी अरविंद, जिनके द्वारा एक बयान दिया गया है और इस बयान को अब विपक्षी दलों द्वारा तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। दरअसल डी अरविंद द्वारा ये कहा गया था कि नोटा, कार, हाथ किसी पर भी आप वोट दो, जाएगा कमल पर ही। इस दौरान अपने बयान में उन्होंने ये भी कहा था कि मैं अहंकार के कारण ये नहीं बोल रहा हूँ, बल्कि हमने लोगों की जो सेवा की है इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि उनका साथ हमारे साथ है। इस दौरान उनके बयान में कहीं पर भी ईवीएम का जिक्र नहीं किया गया, लेकिन इसके बावजूद कांग्रेस हो या समाजवादी पार्टी लगातार इस पूरे मामले को, इस सब पूरे बयान को ईवीएम से जोड़कर ये लिखती नजर आई कि ईवीएम को लेकर ये कह रही है कि ईवीएम पर कोई भी बटन दबाइए तो BJP को जाएगा, चुनाव आयोग को इस पर एक्शन लेना चाहिए, जबकि पूरे बयान में ईवीएम का जिक्र नहीं था। ऐसे में अब इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय पत्रकार जी। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सर, जिस तरीके से अब इस बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है, ईवीएम का जिक्र उन्होंने अपने बयान में नहीं किया, लेकिन कांग्रेस ईवीएम को लेकर पूरा का पूरा पोस्ट डाल रही है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, ऐसा है कि कांग्रेस का ये कुछ आचरण हो गया है, हर चीज़ को गुमराह होना, खुद भी कंफ्यूज होना और सही जानकारी खुद भी ना ले पाना, ठीक से ना सुनना, ना ठीक से बोलना, ना ठीक से देखना। मतलब एक पोजीशन होती है, एक पोजीशन होती है हियरिंग की और एक होती है पोजीशन लिसन की। हकीकत है कांग्रेस की पोजीशन हियरिंग वाली हो गई है। इंदिरा जी थी, हर एक चीज़ को देखती थी, सुनती थी, समझती थी, अपने दिमाग का यूज़ करती थी, तो उन्होंने शासन किया। Rahul gandhi का है कौवा कान ले गया, यही पोजीशन आपकी है और यही सपा की है।
अब आपको बताना है कि इतना बड़ा झूठ उन्होंने जो कहा उसको तोड़ मरोड़ के पेश किया इन्होंने, और कितना तोड़ मरोड़ के किया कि ये कह रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि आप चाहें जिस पे मोहर लगाइए, चाहें जिस पे लगाएंगे, वो जाएगी कमल पे ही, जीतेगी बीजे, बता जाएगी कमल पे ही, कमल पे लगेगा। जबकि ऐसा कोई भी बयान उन्होंने नहीं दिया। उन्होंने ये कहा है कि अरविंद जी जो हैं वहाँ तेलंगाना के से निजामाबाद से सांसद हैं डी अरविंद, और उन्होंने ये कहा है कि आप अगर किसी को ये वोट देते हैं तो ये आपका मतलब इस समय BJP का इतना बहुमत है, इतना वो है, तो आपका अगर दो चार पाँच वोट इधर उधर चला भी जाता है तो उससे कोई फर्क नहीं, चूँकि BJP का पूरे देश में है। हकीकत ये कि पूरे हिंदुस्तान में BJP जीत रही है, पूरे नॉर्थ में जीत रही है, नॉर्थ ईस्ट में टोटल जीत रही, साउथ में भी उसको कुछ कुछ सांसद मिल रहे हैं। तो आप अगर वोट दे देंगे तो अच्छा, अगर आप मान लीजिए नहीं देती तो भी बहुमत में उनको जीतेगी BJP. आप Modi रहा, ये वही नहीं कह रहे हैं, ये स्वयं कांग्रेस के कह रहे हैं, और ये सब अधीर रंजन ने कहा था कि Modi का कोई मुकाबला नहीं है। तमाम लोग कह रहे हैं कि BJP को जीतने से बचाना है। तो उन्होंने जो ये कहा कि उन्होंने कहीं ये नहीं कहा कि आप कहीं पर भी लगाएंगे तो नोटा पे, ये इन लोगों की गलतफहमी। इस चीज़ को ये वो जैसे नहीं है ये उड़ के ले चले। वहीं पे बीआरएस ने क्या किया, चुनाव आयोग से शिकायत कर दी, केसीआर की बेटी कविता ने भी शिकायत कर दी, खाम खा का मतलब बवंडर ले रहे हैं। इधर कांग्रेस ने भी इसको इशू ले लिया, उधर समाजवादी पार्टी ने क्या किया कि सपा भी वही उसमें के, जबकि सपा में अखिलेश के फादर साहब कह चुके थे कि ईवीएम में कोई भी बेईमानी नहीं हुई है। ये बात मुलायम सिंह यादव जी ने कही थी। जिस समय कांग्रेस की और प्रियंका गांधी और Rahul gandhi और ये अखिलेश और डिम्पल यादव का जब आपस में चारों का समझौता हुआ, सीटों का बंटवारा हुआ, तब भी मुलायम सिंह जी ने मतदान के समय कहा था कि जल्दी जल्दी वोट डलवा लो, अपने वोट निकलवा लो, नहीं तो बाद में कहोगे ईवीएम धोखा दे गई। ये मुलायम सिंह के शब्द थे। जब लोकसभा में बसपा से समझौता हुआ तो मैनपुरी में मुझे याद है मुलायम सिंह साहब कह रहे थे अपने वोट डलवाओ, अपने वोट डलवाओ। उन्होंने प्रोफेसर साहब को फ़ोन किया था, अपने वोट डलवा लो पहले, अपने बसपा वाले पढ़ेंगे उसके सहारे नहीं, अब अपने वोट के, नहीं तो बाद में कहोगे ईवीएम धोखा दे गई। ये मुलायम सिंह इसलिए जीते थे, प्रोफेसर साहब हार गए थे। प्रोफेसर साहब ने पहले ही शब्द ये कहा था हारते कि नेताजी ने पहले कहा था। अब ये क्या म-, बोल रहे हैं अखिलेश कि बेईमानी हो गई, बट ये कुछ नहीं। जिस समय चुनाव में कोई हार जाता है, जब तक आगे रहता तब तक तो ठीक है, और जब हारने लगता कहता बेईमानी हो गई। थोड़ी देर बाद पीछे वाला जब आगे हो जाता है तो जो जीत रहा था वो कहता बेईमानी हो गई। तो ये इनका है। अब कविता जी एक क्या कह रही, अशोक विश्वविद्यालय के एक प्रोफेसर का बता रहे हैं जिसने शोध किया था, पहले ही देश में उसको ईवीएम से छेड़छाड़ में बहस छेड़ दी। उस अशोक ने इस तरह की कोई नहीं, उन्होंने बताया कि इस तरह से ऐसा हो सकता है, वो भी वो ये तब जब अफसर वगैरह सब मिल करके अगर जो अंदर के पोलिंग बूथ के वो सब एक है तो वो भी उन्होंने किसी पार्टी ब्लेम को नहीं किया, वो इनकी एक रिसर्च है, एक प्रकार से स्टोरी या उनका अपना वो, मगर उन्होंने नहीं कहा कि ये ईवीएम है। ये ज़बरदस्ती बहस का मुद्दा चला रहे हैं, चूँकि नैतिक रूप से विपक्ष हार गया। हकीकत यह है कि तेलंगाना में जो पोजीशन है, BJP के साउथ में सबसे ज़्यादा सांसद जीत के आए थे और तमाम पार्टियों के वहाँ तेलंगाना में लोग BJP में आ गए और वहाँ पे नेक टू नेक फाइट हो रही। कुछ जगह ये बिल्कुल आउट हो गए हैं, ख़ास तौर से निजामत, निज़ामाबाद में, हैदराबाद में, तमाम जगह तेलंगाना में। नेक्स्ट आपको बता रहे हैं कि ये निश्चित तौर पर है कि वहाँ तेलंगाना में भाजपा के सांसद निश्चित तौर पर बीआरएस से आगे होंगे। अब विधानसभा में नेक टू नेक फाइट होगी, मगर ऐसा भी नहीं जो BJP दावा कर रहे कि हम तेलंगाना में सरकार बना लेंगे, तो हो सकता सरकार बना सकती कि नहीं, मगर ये निश्चित अनुमान है हम लोगों का कि तेलंगाना में BJP सेकंड पे होगी या नेक टू नेक फाइट होगी, या हो सकता है किसी से जुड़ करके सरकार बना ले। मगर तेलंगाना में BJP बहुत तेज़ी से राइज की, जो व्यक्ति वहाँ पे लगा हुआ है वही उड़े वहाँ लगाया गया था त्रिपुरा में, त्रिपुरा में सरकार बनी थी, इसके पहले उनको लगाया गया था, जहाँ जहाँ लगाया गया वहाँ वहाँ BJP की सरकार बनी। तो ये पोजीशन। दूसरी आपको बता रहे हैं कि ये बिल्कुल गलत है, उन्होंने एक बयान दिया था कि अगर पत्थर चलाओगे तो बुलडोजर चलेगा, उन्होंने यूपी के लिए दिया। अब ये क्या कह रहे हैं कविता जी हो ये कि उनके ऊपर ही होना चाहिए, तो वह पत्थर अगर बुलडोजर तो बुलडोजर प्रदेश सरकार चलाएगी, इसका मतलब आपकी सरकार के लिए कह रहे हैं तो आपकी सरकार के लिए तो शर्म की बात है ये। तो ये आपको बताना है कहीं उन्होंने कोई इस तरह का बयान नहीं दिया।
जैसा कि आप कह रहे हैं कि ईवीएम को लेकर इस्तेमाल ही नहीं किया गया शब्द, ईवीएम को लेकर बयान नहीं दिया गया, लेकिन इसके बावजूद ईवीएम ईवीएम करके समाजवादी पार्टी हो या कांग्रेस आगे बढ़ा रही है, तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि इन पर इस तरीके से झूठे बयान फ्रेम करने के लिए कार्रवाई होना चाहिए, एक्शन लेना चाहिए इनके ऊपर?
बिल्कुल, देखिए झूठे बोल पे ये कांग्रेस का कहना चाहिए हमेशा आधार वोट रहा। इन्होंने आपको बता रहे लगातार झूठ, मगर स-, स-, सवाल इस बात का है कि इन्होंने झूठ ऐसा नहीं कि बिल्कुल झूठ को, इनको जो भी इनके कार्यकर्ता को बता दिया गया। अब क्या है, राहुल गांधी उनको दूसरे लोग बैक करते हैं, दूसरे लोग सलाह देते हैं, ये लोग उसी को मान लेते हैं, मगर एक सच को ये जान भी नहीं पाते। दुखद ये आपको बता रहे, ये कहते रहे कि महात्मा गांधी की हत्या में आरएसएस कहाँ थी, आरएसएस ने इस पे बाकायदे मुकदमा दायर किया, राहुल गांधी इन लोगों ने माफ़ी मांगी, अभी फिर माफ़ी मांगने की पोजीशन आ गई। जब अरेस्टिंग होने लगती तब माफ़ी मांग लेते, आरएसएस को उसमें इन्होंने माफ़ी मांगी। उसके बाद आपको बता रहे इन्होंने चौकीदार कहा, चौकीदार चोर है, उसमें भी Modi कुछ नहीं बोले, Modi ने अपने नाम, अपने नाम के आगे लिख लिया चौकीदार। जिस दिन लास्ट मतदान हुआ उसमें 3 बजे Modi जी ने हटा लिया चौकीदार सर, पता चला बाद में Modi जी जीत गए, सरकार बन गए, उनको कॉन्फिडेंस था।
उसमें भी इन्होंने माफ़ी मांगी हर जगह। आपको बता रहे हैं अगस्ता उसका जो, जो सेना के विमान का जो घोटाला था उसमें बोले Modi के लिए, अडानी के लिए बोले कि Modi से अडानी से के लिए बोले बीस हज़ार करोड़ रुपया कहाँ के लिए आया। आपको बता रहे हैं जब उसकी अगस्ता वाली उसकी जांच हुई तो पता चला Modi से कोई लेना देना नहीं, ये खुद इन्वॉल्व थे कमीशन खोरी में, कांग्रेस के मंत्री, उन लोगों ने बाकायदे उसके प्रूफ मिले। इसके बाद अडानी वाला हुआ, अडानी वाले डिसीजन आ गए, सब कुछ आ गया, बाकायदे उसके लिए जांच समिति बैठी, कोर्ट तक, सुप्रीम कोर्ट तक मामला। ये दुर्भाग्य है कि कांग्रेस को लोग गलत इशू देते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, इनको गलत एडवाइस करने वाले लोग हैं। जैसे अभी अविश्वास प्रस्ताव कर ले आए, अब अविश्वास प्रस्ताव में किसकी बेइज्जती हुई? Rahul gandhi की हुई, वो चले गए। तो आपको बताना है कुछ ये है कि कांग्रेस को जहाँ लड़ना चाहिए वहाँ लड़ ही नहीं पा रहे। अच्छा, दूसरी एक बात आपको बता दें, उन्होंने ये भी कहा है, इन्होंने अरविंद ने, कि यदि आप मुझे वोट देंगे, हमने आपकी सेवा की, इस आधार पे हम वोट मांगने आए, अगर आप नोटा पे डालेंगे तो भी हम आपकी सेवा करेंगे, ये उन्होंने कहा, तो भी हम आपकी सेवा करेंगे। दूसरी आपको बता रहे हैं कि ईवीएम इस तरह करके ये एक बहुत बड़ा ये चुनाव आयोग पे वो करना कंटेम्प्ट के ऊपर बहुत बड़ा अपराध है। अगर सेशन वगैरह के सामने इन लोगों की हिम्मत नहीं थी, इन लोगों के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए। चुनाव आयोग को तुरंत, ये चुनाव आयोग के प्रति वो है, चुनाव आयोग हमारा ट्रांसपेरेंट है, कोई भी आरोप नहीं लगाता है। पवार ने स्पष्ट कहा था कि चुनाव आयोग पे कुछ भी नहीं, तमाम विपक्ष के लीडर कह चुके हैं, इस पे कार्रवाई होना चाहिए। चुनाव आयोग को क्या करना चाहिए कि इन पे कार्रवाई करनी चाहिए, कविता पे करनी चाहिए और इस पे करनी चाहिए। और इनके साथ में ये अशोक विश्वविद्यालय के जो शोध पत्र प्रोफेसर के लिए कह रहे हैं, उससे भी बयान लेना चाहिए ताकि उनके सही बयान हमें जो ये लोग कर रहे हैं, कार्रवाई इन लोगों पे होनी चाहिए जो ईवीएम पे शक कर रहे हैं। ये राष्ट्र का अपमान कर रहे हैं, देश का, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र, और उसकी बदनाम, चुनाव में हार गए तुमको वोट कम मिले, दोबारा फिर तैयारी करो। तो इनको करना ये चाहिए कि इनके ऊपर चुनाव आयोग को कार्रवाई करनी चाहिए जो इस तरह की झूठी अफवाहें उड़ाए। ये राष्ट्र, राष्ट्रद्रोह है।
तो जैसा कि आपने अजय पत्रकार जी को सुना, उन्होंने स्पष्ट तौर पर यह बात क्लियर की है कि ईवीएम जैसे शब्द का इस्तेमाल BJP के सांसद द्वारा नहीं किया गया। इसके उल्टा अगर आप देखेंगे तो कांग्रेस ईवीएम और समाजवादी पार्टी के जो आप कह सकते हैं कार्यकर्ता नेता है, उनके द्वारा ईवीएम शब्द का इस्तेमाल करके झूठी बयान जो है फ्रेम करके आगे बढ़ाया जा रहा है, जिसे लेकर उन पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। तो ऐसे में आपने चर्चा पूरी सुनी है, अब इस पर आपकी भी जो राय हो उसे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।